हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका फिर से एक नई वीडियो पे। आइए देखते हैं फैक्टराइज कैसे करते हैं। तो फैक्टराइज का क्वेश्चन देखेंगे, क्लास नाइन से रिलेटेड क्वेश्चन है, एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट है। आराम से देखिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आए। पेन कॉपी रख लीजिएगा और इस क्वेश्चन को नोट भी कर लीजिएगा और साथ ही साथ लगाते जाइएगा ताकि आपको और भी बेहतर तरीके से समझ में आए। इस क्वेश्चन को करने का प्रोसेस क्या होता है, तो इस तरह से जब क्वेश्चन देता है ना, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, फार्मूला यानी कि आइडेंटिटीज का यूज करते हैं। तो सबसे पहले तो इसके लिए आइडेंटिटीज हम लिखेंगे। क्या आइडेंटिटी यूज करेंगे, तो A square minus B square. हम जानते हैं क्या होता है, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और दूसरे ब्रैकेट में क्या लिखेंगे, तो ए माइनस बी। तो ये वाला आइडेंटिटीज हमको इस क्वेश्चन को लगाने के लिए यूज करना है दोस्तों। इस वाले आइडेंटिटीज का हम लोग सिंपली यूज कर लेंगे। अब देखिए इसको कैसे लिखेंगे, यहीं पे कंफ्यूजन होता है। इस क्वेश्चन को हम लोग ऐसे कैसे लिखें। देखिए नाइन है तो नाइन को हम लिख सकते हैं थ्री, एक्स स्क्वायर है तो एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, कोई कंफ्यूजन। माइनस सोलह को हम लिख सकते हैं चार, वाई है तो वाई लिख करके का होल स्क्वायर ऐसे लिख सकते हैं। तो हाँ, इसको लिखने के बाद हमको क्या करना है, इसको एक ब्रैकेट में प्लस करना है, एक ब्रैकेट में माइनस करना है। तो three x plus four y, और एक ब्रैकेट में ये क्या हो जाएगा, three x minus four y. तो बस ये आपका फैक्टराइज हो गया सिंपली। तो हमने इसको फैक्टराइज कर लिया। अब हम लोग देखेंगे दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, इसको कैसे फैक्टराइज करेंगे, तो सेम यही वाला प्रोसेस इसमें भी यूज करना है। तो आइए देखते हैं इसको कैसे, दूसरा वाला क्वेश्चन। तो इसमें दिया हुआ है आपका दूसरा नंबर क्वेश्चन जो है पच्चीस अपन फोर एक्स स्क्वायर। तो लिख लीजिए यहाँ पे पच्चीस अपन फोर एक्स स्क्वायर और माइनस एक बट्टा नौ वाई स्क्वायर, यही तो है ना। तो अब इसको अगर मैं फैक्टराइज करना है तो हम सबसे पहले फार्मूला यूज कर ले रहे हैं। तो A square minus B square is equal to A plus B और एक ब्रैकेट में हो जाएगा आपका ए माइनस बी। सिंपली इस तरह से फार्मूला हम यूज कर लेंगे। इस फार्मूला को इस तरह से लिखने के बाद आपको क्या करना है, इसी के जैसा ऊपर वाले को बना लेना है। कैसे बनेगा तो देखिए उसको ध्यान से। पच्चीस को हम क्या लिख सकते हैं, पाँच, चार को क्या लिख सकते हैं, दो, एक्स दिया हुआ है तो एक्स लिख लेंगे और टोटल का होल स्क्वायर कर देंगे। तो ए स्क्वायर मिल गया हमको, ए की जगह पे इतना पूरा मिला। दूसरा देखेंगे, एक लिख सकते हैं, नाइन को हम लिख सकते हैं थ्री और वाई दिया है तो वाई लिख करके ये टोटल का होल स्क्वायर हम कर लेंगे, इज इक्वल टू ए की जगह पे आपको क्या दिख रहा है, देखिए पावर से पावर को छुपा लीजिए या काट दीजिए, तो ए की जगह पे आपको फाइव बाई टू एक्स दिख रहा है, तो लिखिए five by two एक्स प्लस बी की जगह पे वन बाई थ्री वाई, तो वन बाई थ्री वाई, ये आपका प्लस वाला हो गया। अब माइनस वाला लिख लीजिए सेम इसी तरह से, तो आप देखेंगे तो five by two x minus one by three y, तो ये माइनस वाला भी आपका ये हो गया, यही आपका आंसर है। तो ये वाला क्वेश्चन दोनों जो है आपने अच्छी तरह से फैक्टराइज कर लिया। देखिए दोस्तों इक्यासी माइनस सोलह एक्स स्क्वायर हम लिखेंगे, सबसे पहले तो आइडेंटिटी लिखेंगे A square minus B square is equal to, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और दूसरे ब्रैकेट में हम क्या लिखेंगे, तो दूसरे ब्रैकेट में लिखेंगे ए माइनस बी, ऐसे लिख लेंगे आइडेंटिटीज को। अब इसी आइडेंटिटीज पे क्या करना है, ऊपर वाले क्वेश्चन को हमको सॉल्व करना है, तो सॉल्व कर लीजिए। अब इक्यासी को आप क्या लिख सकते हैं, इक्यासी को नाइन का स्क्वायर लिख सकते हैं, स्क्वायर के रूप में लिखना है तो नाइन का स्क्वायर लिख सकते हैं, माइनस, देखिए ब्रैकेट नहीं लगाएं क्योंकि एक नंबर है, यहाँ पे सोलह एक्स को क्या लिख सकते हैं, फोर एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, यही तो लिख सकते हैं ना। यहाँ पे ब्रैकेट क्यों लगाए हैं, क्योंकि फोर है एक्स है, दो नंबर है तो ब्रैकेट लगा दिया है, इज इक्वल टू, अब ए की जगह पे आपको क्या दिख रहा है, नाइन दिख रहा है, तो नाइन प्लस बी की जगह पे फोर एक्स दिख रहा है, फोर एक्स, एक ब्रैकेट में हो गया ये। दूसरे ब्रैकेट में हम देखेंगे तो दूसरे ब्रैकेट में nine minus four x, simply आप इस तरह से लिख लेंगे, ये आपका फैक्टराइज हो गया। इस तरह से आपने आंसर को फाइंड कर लिया। दूसरा नंबर, अगला क्वेश्चन चौथा नंबर देखेंगे तो चौथा नंबर में क्या कहा गया है आपसे दोस्तों, पांच माइनस बीस यानी ट्वेंटी एक्स स्क्वायर, इस तरह से दे रहा है। इसमें देखिए, इसमें थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, पांच का तो स्क्वायर कर नहीं सकते, पांच किसी नंबर का स्क्वायर है नहीं, बीस भी किसी नंबर का स्क्वायर नहीं है, तो आपको सिंपली क्या करना है, इसमें देखना है कि क्या कुछ कॉमन दिख रहा है क्या आपको, तो पांच कॉमन दिख रहा है तो पांच को आपके सिंपली कॉमन ले लेना है। तो हमने पांच कॉमन ले लिया तो बचेगा क्या यहाँ पे, तो वन माइनस फोर एक्स का स्क्वायर, इतना ही तो बचेगा ना दोस्तों। अब इसको क्या लिख सकते हैं, तो हम सबसे पहले फार्मूला लिख रहे हैं। अब अब आइडेंटिटीज कह सकते हैं, तो identity A square minus B square is equal to A plus B in one bracket और A minus B in another bracket. इस तरह से हमने आइडेंटिटीज को उतार लिया। अब आइडेंटिटीज लिखने के बाद आपको करना क्या है, तो इसी पे आपको क्वेश्चन को रख करके सॉल्व कर लेना है। फाइव तो लिखेंगे ही लिखेंगे, ब्रैकेट में देखेंगे तो वन दिया हुआ है तो वन का तो स्क्वायर हम लिख सकते हैं, वन का कुछ भी लिखिएगा वन ही आएगा, स्क्वायर लिखिए, क्यूब लिखिए, कुछ भी लिखेंगे वन ही आएगा। फोर एक्स को क्या लिख सकते हैं, तो टू एक्स का होल स्क्वायर लिखेंगे, तभी तो फोर एक्स स्क्वायर आएगा। इतना आपको कॉमन सेंस रखना पड़ेगा दोस्तों। अब देखेंगे ए के जगह पे, पहले सबसे पहले कॉमन जो है उस कॉमन को लिख लीजिए यहाँ पे। ए की जगह पे क्या दिख रहा है, तो वन दिख रहा है, प्लस बी के जगह पे टू एक्स है तो टू एक्स उतार दीजिए। अब देखेंगे ए के जगह पे फिर इसमें क्या दिख रहा है, तो वन माइनस बी के जगह पे टू एक्स, तो सिंपली हम टू एक्स यहाँ पे लिख देंगे। तो इस तरह से आप सिंपली क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये factorisation का क्वेश्चन ये भी सॉल्व हो गया दोस्तों। देखिए दोस्तों two x to the power four minus thirty two दिया हुआ है, तो सबसे पहले हम देखेंगे न तो टू का हम कोई नंबर का स्क्वायर है, न तो बत्तीस किसी नंबर का स्क्वायर है। तो सबसे पहले तो इसमें कॉमन लेंगे, तो दो कॉमन दिख रहा है तो हम दो कॉमन ले लेंगे। तो दो कॉमन लेंगे तो बचेगा क्या, तो यहाँ पे बचेगा आपका x to the power four minus यहाँ पे बचेगा सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, दो कॉमन ले लिया हमने, तो इस तरह से कॉमन ले लेंगे। अब देखेंगे ना इसको फार्मूला पे ब्रेक करेंगे। सबसे पहले फार्मूले लिख ले रहे हैं, तो फार्मूला क्या होता है, A square minus B square is equal to क्या लिखेंगे हम, तो इसको लिखेंगे in one bracket A plus B and in another bracket A minus B, A minus B, ऐसे सिंपली आपको लिख लेना है। ये फार्मूला है तो इसको ऐसे कवर कर दिए, घेर दिए। अब देखेंगे दोस्तों ना, तो यहाँ से क्वेश्चन को हम उतार लेंगे। तो दो, अब क्या दिया हुआ है ये x to the power four है, तो x to the power four को हम क्या लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, माइनस सोलह को क्या लिख सकते हैं, चार का स्क्वायर लिख सकते हैं। अब इसको एक ब्रैकेट में आपको क्या करना है, प्लस करना है। तो दो तो कॉमन है तो दो को तो आपको लिखना ही लिखना है। ए की जगह पे आपको क्या दिख रहा है, तो ए की जगह पे एक्स स्क्वायर दिख रहा है, तो एक्स स्क्वायर, ध्यान से देखिए स्क्वायर से ये स्क्वायर कैंसिल करेंगे तो ए की जगह पे क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर प्लस बी के जगह पे आपको क्या दिख रहा है, तो फोर। फिर देखेंगे इसमें तो ए की जगह पे एक्स स्क्वायर माइनस फोर दिख रहा है। ऐसे सिंपली सॉल्व करेंगे। इसी को अगर मैं प्रोसेस को आगे बढ़ाएंगे तो अभी तो इसको सॉल्व कर सकते हैं ना। तो देखिए दो कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ध्यान से देखिएगा, यही ट्रिक है थोड़ा सा। एक्स स्क्वायर प्लस फोर, ज़्यादातर बच्चे यहीं पर छोड़ देते हैं जो कि गलत है। आगे भी इसको फैक्टराइज कर लेंगे। अभी ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर माइनस फोर को हम क्या लिख सकते हैं, टू का स्क्वायर लिख सकते हैं। अब आप क्वेश्चन करेंगे इसको भी तो लिख सकते हैं, लेकिन प्लस में कोई आइडेंटिटीज होता नहीं है, माइनस में ही आइडेंटिटीज होता है, तो इसलिए माइनस को ही हम लोग चेंज करके आगे फैक्टराइज करेंगे। तो ये बनेगा आपका टू एक्स स्क्वायर प्लस फोर, फिर इसमें हम लोग क्या लिखेंगे तो एक्स प्लस टू, एक ब्रैकेट में पहले प्लस किया जाता है फिर एक में माइनस किया जाता है, तो एक्स माइनस टू। तो इस तरह से ये आपका क्वेश्चन जो है इसको आपने फैक्टराइज कर लिया। तो आई होप ये पांचवा नंबर भी क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा दोस्तों। छठवां नंबर क्वेश्चन जो है इसको आप कमेंट करके बताइएगा, इसको फैक्टराइज करेंगे तो इसका आंसर क्या मिलेगा। तो आई होप आपको ये सारे के सारे क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ में आए होंगे दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। चैनल पर दोस्तों नए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब आपसे निवेदन है जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के कुछ नए प्रश्नों के साथ। Thank you, best of luck.